नमस्कार साथियों, पर्यावरण दिन का आज नया टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं। वो टॉपिक है रोजगार कार्यक्रम, rojgaar nitiyan. rojgaar nitiyan, देखो रोजगार कार्यक्रम नाम है, लेकिन जो आपके सिलेबस है उस सिलेबस में जो रेट फर्स्ट लेवल का जो सिलेबस है उस सिलेबस में साथियों रोजगार नीतियों के नाम से है, रोजगार कार्यक्रम या rojgaar nitiyan. तो शुरू करते हैं साथियों, आप ध्यान से देखना, कॉपी और पेन लेकर बैठ जाइए, मैं विश्वास दिलाता हूँ आपको पूरा समझ में आएगा rojgaar nitiyan या रोजगार कार्यक्रम। अब देखो बात करते हैं सर्वप्रथम, देखो पहली बार देखो रोजगार जो कार्यक्रम है उसकी अपन बात करते हैं। पहली बार विश्व युवा कौशल दिवस लिख लीजिए एक एक, आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर भी आप लिख सकते हैं। पहली बार विश्व युवा कौशल दिवस 15 जुलाई 2015 को मनाया गया। पहली बार विश्व युवा कौशल दिवस 15 जुलाई 2015 को मनाया गया साथियों। इसकी घोषणा संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा। अब देखो साथियों, जो संयुक्त राष्ट्र संघ है आप जानते हो, वो संयुक्त राष्ट्र संघ का गठन हुआ था चौबीस दस उन्नीस सौ पैंतालीस। भाई पहली बार जो विश्व में, विश्व में पहली बार जो युवा कौशल के लिए, युवा कौशल के लिए घोषणा हुई, जो युवा कौशल दिवस जो बनाया गया वो 15 जुलाई 2015 को बनाया गया विश्व में। वो किसके द्वारा? संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा बनाया गया साथियों। संयुक्त राष्ट्र संघ का गठन कब हुआ? चौबीस दस उन्नीस सौ पैंतालीस। और इसका जो कार्यालय है वो न्यूयॉर्क में है। संयुक्त राष्ट्र संघ का कार्यालय कहाँ पे है? न्यूयॉर्क में। अब देखो भाई, अब टारगेट इसका क्या है? जो पहली बार जो विश्व युवा कौशल दिवस मनाया गया संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा, इसका टारगेट ये है कि भाई 2030 तक संपूर्ण रोजगार उपलब्ध कराएं, हम युवाओं को संपूर्ण रोजगार 2030 तक उपलब्ध कराएं। अब इसी के नाम से भारत में क्या संस्था है भाई, भारत में युवाओं के लिए कौन सी संस्था है? तो वो है केंद्रीय कौशल विकास उद्यमिता मंत्रालय। केंद्रीय कौन सा मंत्रालय भारत में युवाओं के लिए काम करता है? वो मंत्रालय है केंद्रीय कौशल विकास उद्यमिता मंत्रालय। केंद्रीय कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय का गठन हुआ था साथियों 9 नवंबर 2014 को। गठन कब हुआ? 9 नवंबर 2014 को साथियों। अब साथियों देखो बात करते हैं जो केंद्रीय कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय है उसके केंद्रीय मंत्री हैं डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे। केंद्रीय मंत्री कौन है? डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे। और राज्य मंत्री हैं डॉक्टर के पी कृष्णन। आपको यहाँ तक पूरा समझ में आया? देखो पहली बार विश्व युवा कौशल दिवस मनाया गया साथियों 15 जुलाई 2015 को। 15 जुलाई 2015 को किसके द्वारा? संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा। किसके द्वारा? संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा। संयुक्त राष्ट्र संघ का जो साथियों संयुक्त राष्ट्र संघ है उसका गठन हुआ चौबीस दस उन्नीस सौ पैंतालीस को। इसका टारगेट था संपूर्ण रोजगार उपलब्ध करवाना। अब अब युवाओं के लिए जो रोजगार का कार्य भारत में कौन सा मंत्रालय करता है, वो करता है केंद्रीय कौशल विकास उद्यमिता मंत्रालय। केंद्रीय कौशल विकास उद्यमिता मंत्रालय भारत में क्या कार्य करता है? भारत में युवाओं को रोजगार दिलाने का कार्य करता है, युवाओं के कौशल को पहचानने का कार्य करता है। इसका गठन हुआ था नौ ग्यारह दो हज़ार चौदह यानी नौ नवंबर दो हज़ार चौदह को। इसके केंद्रीय मंत्री हैं महेंद्र नाथ पांडे और जो राज्य मंत्री हैं वो हैं के पी कृष्णन। राज्य मंत्री हैं K P Krishnan, doctor K P Krishnan और केंद्रीय मंत्री हैं डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे। यहाँ तक समझ में आया। अब देखो साथियों आगे, अब देखो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा एक कार्यक्रम चलाया गया। उस कार्यक्रम का नाम था कौशल भारत। कौशल भारत यानी स्किल इंडिया। उस कार्यक्रम का क्या नाम था? Skill India. स्किल इंडिया उस कार्यक्रम का नाम था। नरेंद्र मोदी द्वारा ये कार्यक्रम चलाया गया कौशल भारत स्किल इंडिया 15 जुलाई 2015 को मनाया गया। मैंने बताया था 15 जुलाई 2015 को क्या, विश्व युवा कौशल दिवस। विश्व युवा कौशल दिवस के दिन ही इस कार्यक्रम की शुरुआत हुई 15 जुलाई 2015 को। नरेंद्र मोदी द्वारा कौशल भारत यानी स्किल इंडिया कार्यक्रम चलाया गया। उसकी कब चलाया गया? 15 जुलाई 2015 को। यह कार्यक्रम केंद्रीय कौशल विकास व उद्यमिता मंत्रालय द्वारा बनाया गया। यह कार्यक्रम किसके द्वारा बनाया गया? केंद्रीय कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय के द्वारा। इस कार्यक्रम का उद्देश्य था कि देश के युवाओं को कुशल बनाकर उनके रोजगार अवसरों को बढ़ाना। भाई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 15 जुलाई 2015 को एक कार्यक्रम बनाया जाता है। उस कार्यक्रम का नाम रहता है स्किल इंडिया। स्किल इंडिया कार्यक्रम केंद्रीय कौशल विकास उद्यमिता मंत्रालय द्वारा मनाया जाता है। इस कार्यक्रम का उद्देश्य रहता है देश के युवाओं को कुशल बनाकर उसके, उनके लिए रोजगार अवसरों को बढ़ाना, उनके लिए रोजगार अवसरों को बढ़ाना। अब देखो साथियों, इस कार्यक्रम के अंडर 26 क्षेत्र आते हैं। कितने क्षेत्र आते हैं? 26। कौन कौन से क्षेत्र आते हैं? 26 क्षेत्र आते हैं साथियों। इसमें सिलाई, मेहंदी, कंप्यूटर इत्यादि क्षेत्र मिला के 26 क्षेत्र आते हैं। इनमें क्या होता है, इनमें उन्हें ट्रेनिंग दी जाती है। ट्रेनिंग के बाद उनका एग्ज़ाम लिया जाता है। एग्ज़ाम लेने के बाद विद्यार्थियों को एक सर्टिफिकेट दिया जाता है। उस सर्टिफिकेट के आधार पर वो किधर भी कार्य कर सकते हैं और काम ले सकते हैं। तो इस कार्यक्रम का ये काम था। किस कार्यक्रम का? स्किल इंडिया का।
स्किल इंडिया कार्यक्रम का ये कार्य था साथियों। समझ में आ गया आपको? भाई इस कार्यक्रम में युवाओं को कुशल बनाते हैं छब्बीस सेक्टरों में। छब्बीस सेक्टर कौन कौन से हो गए? जैसे कंप्यूटर, सिलाई, मेहंदी इत्यादि क्षेत्र छब्बीस। इसमें सर्टिफिकेट दे दिया जाता था, इन्हें ट्रेनिंग दिलाकर एग्जाम लेकर। ये कार्य है इसका स्किल इंडिया का साथियों। अब साथियों आगे चलते हैं अपन, आगे बात करते हैं एनएसडीसी की। एनएसडीसी क्या है? एनएसडीसी है साथियों राष्ट्रीय कौशल विकास निगम। एनएसडीसी क्या है? राष्ट्रीय कौशल विकास निगम। इसका कार्य क्या है? एनएसडीसी का जो कार्य है साथियों वो कार्य है national skills development corporation. NSDC का नाम क्या है? National skills development corporation. National national skill development corporation NSDC. NSDC का नाम है नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, राष्ट्रीय कौशल विकास निगम। हिंदी में बोले तो राष्ट्रीय कौशल विकास निगम। एनएसडीसी का नाम है national skill development corporation, Hindi में बोले तो राष्ट्रीय कौशल विकास निगम। इसकी स्थापना कब हुई? 2009 में। एनएसडीसी की स्थापना कब हुई? 2009 में। एनएसडीसी का नाम है राष्ट्रीय कौशल विकास निगम यानी नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन। स्थापना 2009 में। कार्यालय नई दिल्ली में। कार्यालय इसका कहाँ है साथियों? इसका कार्यालय है नई दिल्ली में। कार्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में। राष्ट्रीय कौशल विकास निगम की घोषणा केंद्रीय बजट 2009, 2008 व 9 में की गई। यह पीपीपी मॉडल पर आधारित है। पीपीपी मॉडल क्या होता है? पीपीपी मॉडल होता है public private partnership. Public private partnership पर आधारित है, मतलब इसमें forty nine percent, forty nine percent जो हिस्सा है वो है गवर्नमेंट का, और जो 51% हिस्सा है वो है प्राइवेट सेक्टरों का। समझिए, एक एनएसडीसी कार्यक्रम लागू हुआ, राष्ट्रीय कौशल विकास निगम कार्यक्रम। इसकी स्थापना 2009 में हुई। कार्यालय इसका नई दिल्ली में। साथियों, राष्ट्रीय कौशल विकास निगम की घोषणा केंद्रीय बजट 2008-9 में की गई। केंद्रीय बजट 2008-9 में। इसका उनचास परसेंट हिस्सा तो है। देखो, ये पीपीपी मॉडल पर आधारित है। पीपीपी मॉडल का अर्थ होता है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। इसका उनचास परसेंट हिस्सा तो आधारित है साथियों किस पे? इसका उनचास परसेंट हिस्सा तो सरकार के पास है, इक्यावन परसेंट हिस्सा है इसका निजी क्षेत्रों के पास। यह निगम वित्त मंत्रालय के अधीन आता है। जो एनएसडीसी निगम है यह वित्त मंत्रालय के अधीन आता है। किसके अधीन आता है? वित्त मंत्रालय के। यह किसके अधीन आता है साथियों? वित्त मंत्रालय के। अब देखो साथियों, इसमें जो सरकार जो सरकार के सदस्य हैं वो तो हैं चार और जो निजी सदस्य हैं वो हैं आठ, तो कुल सदस्य हैं इसमें बारह। कुल सदस्य कितने कार्य करते हैं इसमें बारह। अब इस एनएसडीसी का कार्य क्या है? एनएसडीसी का कार्य है जो भी युवा रोजगार शुरू करना चाहता है उसको रोजगार करने के बारे में जानकारी देना और आवश्यकता पड़े तो उसे लोन प्रोवाइड करवाना। इस एनएसडीसी का कार्य कार्य है साथियों, जो भी युवा रोजगार शुरू करना चाहता है उसको रोजगार करने के बारे में जानकारी देना और आवश्यकता पड़ने पर लोन उपलब्ध करवाना। एनएसडीसी राष्ट्रीय कौशल विकास निगम कार्यक्रम, स्थापना 2009 में। ये कार्यालय कहाँ पे इसका? नई दिल्ली में है साथियों। यहाँ तक आपको समझ में आया। इसका कार्य क्या है? इसका कार्य है युवाओं को क्या करना, रोजगार शुरू करने के लिए उस रोजगार के बारे में जानकारी देना, आवश्यकता पड़ने पर लोन देना। आगे देखो, यहाँ पे ध्यान देना, बहुत ही इंपॉर्टेंट, यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका mission, national rural living mission, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका mission, national rural living mission, एक अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे में योजना बनी। एक अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे में योजना बनी साथियों। साथियों फिर नाम आता है स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, यह योजना छह यह योजना छह योजनाओं को समाप्त करके बनी थी। अब देखो हम बात कर रहे हैं national rural living mission, national rural living mission की बात कर रहे हैं। फिर नेशनल रूरल लिविंग मिशन का नाम क्या है? राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन। आपको समझ में आ जाएगा। एक अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे में ये योजना बनी, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना। फिर बाद में इसका नाम परिवर्तित करके राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन कर दिया गया। इसका पहले नाम क्या था? स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना। तो आप समझिए स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, तो बाद में इसका नाम क्या कर दिया गया? National rural living mission. अब देखो इसके बारे में, जो स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना है साथियों, ये छह योजनाओं को समाप्त करके बनी। कब बनी? एक अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे में। अब कौन कौन सी छह योजनाओं को समाप्त करके बनी, इस पे आप गहनता से ध्यान देना। छह योजनाओं को समाप्त करके बनी। पहली योजना थी एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम, एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम आईआरडीपी। आईआरडीपी कब? दो दस उन्नीस सौ अस्सी में ये कार्यक्रम बना, दो अक्टूबर उन्नीस सौ अस्सी में एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम, एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम। ये छह योजनाओं को समाप्त करके कौन सी योजना बनी थी? राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन, यानी कि स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना बनी।
छह कौन कौन सी योजनाएँ हैं? एक है एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम आईआरडीपी, दूसरी है T R Y S E M यानी training of rural youth for self employment यानी ग्रामीण युवाओं के सशक्तिकरण के लिए प्रशिक्षण योजना। ये ट्राइसम योजना 15 अगस्त उन्नीस सौ उन्नीस सौ उन्यासी में, उन्नीस सौ उन्यासी में बनी ट्राइसम योजना। इसको T R Y S E M यानी training of rural youth for self employment योजना बोलते हैं। फिर बाद में इसको भी इसको भी स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना में मिला दिया गया। फिर तीसरी कौन सी है? दस्तकार औजार योजना, उन्नीस सौ बयासी के समय योजना बनाई गई दस्तकार औजार योजना। फिर दस लाख कुआ योजना उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी, दस लाख कुआ योजना उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी। फिर गंगा कल्याण योजना फरवरी उन्नीस सौ सत्तानवे में, फिर गंगा कल्याण योजना और फिर छठी ग्रामीण क्षेत्रों में महिला एवं विकास योजना उन्नीस सौ पिचासी। इन छहों योजनाओं को किसमें मिला दिया गया? स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, जिसका बाद में जाकर नाम राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन हुआ। आपको समझ में आया? ये छह योजनाओं को फिर एकीकृत कर दिया गया साथियों। अब देखो, इन छह योजनाओं को एकीकृत कर दिया गया नौवीं पंचवर्षीय योजनाओं के दौरान। नौवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान इन छहों योजनाओं को क्या कर दिया गया? एकीकृत कर दिया गया साथियों। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार का नाम परिवर्तित करके 3 जून 2011 को राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन कर दिया गया। आपको समझ में आ गया? इसका नाम क्या कर दिया गया? राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन। पहले स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना में छह योजनाएँ जोड़ी गई, छह योजनाएँ, ये छह योजनाएँ जोड़ी गई, एकीकृत की गई। इन छह योजनाओं को एकीकृत कब किया गया? नौवीं पंचवर्षीय योजना में स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना के अंतर्गत। फिर इसका नाम परिवर्तित करके राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन कर दिया गया। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। नहीं समझ में आए तो वीडियो वापस से देख लेना, मैं गारंटी देता हूँ आपको समझ में आ जाएगा साथियों। साथियों आगे देखो, फिर एक योजना आती है T R Y S E M, जिस योजना की अपन अभी बात कर रहे थे, जिस योजना की अपन अभी बात कर रहे थे, जो 15 अगस्त उन्नीस सौ उन्यासी में बनी थी। 15 अगस्त उन्नीस सौ उन्यासी में जो योजना बनी थी, बाद में उस योजना को किसमें मिला दिया गया? स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना। इसकी बात करते हैं साथियों। T R Y S E M का पूरा नाम है training of rural youth for self employment.
Training of rural youth for self employment. Hindi में बात करें तो ग्रामीण युवाओं के सशक्तिकरण के लिए प्रशिक्षण योजना। हिंदी में बात करें तो इस योजना का नाम है ग्रामीण युवाओं के सशक्तिकरण के लिए प्रशिक्षण योजना। इसका कार्य है ग्रामीण क्षेत्र के बेरोजगार युवाओं को प्रशिक्षण देने के लिए यह योजना बनी। ग्रामीण क्षेत्र के बेरोजगार युवाओं को प्रशिक्षण देने के लिए यह योजना बनी 15 अगस्त उन्नीस सौ उन्यासी में। भारत सरकार द्वारा यह योजना कृषि एवं ग्रामीण विकास मंत्रालय के अंडर आती है। जो T R Y S E M योजना थी वो किसके अंडर आती थी? आ, थी आती थी। ये बात क्यों कर रहा हूँ मैं, क्योंकि इसको बाद में स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना में शामिल कर लिया गया। ये आती थी कृषि एवं ग्रामीण विकास मंत्रालय के अंडर में। एक अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे में स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना में इसे शामिल कर लिया गया। ये जो छह योजनाएं हैं, इन छह योजनाओं में इसे, ये देखो T R Y S E M, इसे शामिल कर लिया गया। उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आई होगी। T R Y S E M ग्रामीण युवाओं के सशक्तिकरण के लिए कब बनी? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उन्यासी में। यह योजना कृषि एवं ग्रामीण विकास मंत्रालय के अंडर में आती है। एक अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे में से स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना में इसे शामिल कर लिया गया। साथियों, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आई होगी। आप इसको एक एक पॉइंट बनाकर, जैसे मैंने पढ़ाया है वैसे पॉइंट बनाकर आप इसे लिखिए, कॉपी में इसे लिखिए, कॉपी में आप इसे लिखिए, फिर समझिए, आपको समझ में आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ हमसे जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत साथियों।